हेलो गाइस, नमस्कार, this side Shubham Swarnkar और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel Computerscience with Shubham Sir में। देखो गाइस, पेपर की सीक्वेंस का पांचवा अध्याय हम बात करने वाले हैं जूनियर इंस्ट्रक्टर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का पेपर 24 दिसंबर 2019 को हुआ। RSMSSB इसका बोर्ड था जिन्होंने ये पेपर कंडक्ट करवाया था। इस पेपर में लगभग लगभग 15-16 प्रश्न Computerscience के हमें मिले थे प्रैक्टिकली, उनकी हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखते जाइएगा। पहला प्रश्न, पहला प्रश्न क्या कहता है, एसएमपीएस का यूज किया जाता है, ठीक है, obtaining control AC power supply, obtaining controlled DC power supply, stored of DC power या switched from one source to another. देखो प्रश्न ये कहता है कि एसएमपीएस क्या यूज करता है, तो हमारा कंप्यूटर, देखो सिंपल सी बात है कि हमारे घर में एसी आती है, alternate current, computer alternate current में काम नहीं करता, डीसी में काम करता है। तो एसएमपीएस जो है वो एसी को डीसी में काम कन्वर्ट करता है, तो हमारे कंप्यूटर में डीसी सप्लाई जो है वो देता है। तो सोर्स की बात नहीं कर रहा, obtaining controlled DC power supply, तो कंप्यूटर में डीसी सप्लाई देने के लिए हम लोग एसएमपीएस का यूज करते हैं। 20वें नंबर प्रश्न का आ, क्लास का पहला पेपर का 20वां राइट आंसर बी हो जाएगा। नियंत्रित दिष्ट धाता धा, धारा आपूर्ति जो है उसे प्राप्त करने के लिए कंप्यूटर डीसी में काम करता है, एसी में काम नहीं करता है। ठीक है, प्रश्न संख्या अगला, एसएमपीएस जो है वो किस सिद्धांत पे काम करता है? Phase control, integral control, chopper या मॉसफेट। देखो जो आपका एसएमपीएस है वो प्रैक्टिकली अगर बात करें तो जो आपकी विद्युत है, इलेक्ट्रिसिटी है, उसको कटिंग करके करके उसको नाम है आपको पता लगे चॉपिंग करना, ठीक है। तो ये कौन सा इसका सिद्धांत है? चॉपर सिद्धांत पे जो है वो काम करता है। इलेक्ट्रिसिटी जो एसी है उसको आ, काट करके, उसको चॉप करके डीसी में कन्वर्ट करता है, जिसे हम लोग बोलते हैं चॉपर सिद्धांत। तो चॉपर प्रिंसिपल कहता है कि जो आपके पास में एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में कन्वर्ट करके उसे उसका एक बड़ा ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देना, वो आपका कहलाता है चॉपर। तो एसएमपीएस जो है वो चॉपर सिद्धांत पे काम करता है, ठीक है। अगला सवाल है, मल्टीप्लेक्सर के रूप में किसे जाना जाता है? काउंटर को, डीकोडर को, डेटा सेलेक्टर को या इनमें से कोई नहीं। 33 नंबर प्रश्न है, देखिएगा मल्टीप्लेक्सर मतलब क्या है? मल्टीप्लेक्सर मक्स और डीमक्स आपने सुना होगा। जो मल्टीप्लेक्सर है उसमें इनपुट एक लेकिन आउटपुट बहुत, इनपुट बहुत सारे, आउटपुट एक होता है। और डीमक्स जो होता है, ठीक है, डी मक्स जो होता है, डी मल्टीप्लेक्सर, इनपुट एक लेकिन आउटपुट बहुत सारे। तो ये डेटा को सिलेक्शन का काम करता है, भाई मल्टीपल में से कौन सा मुझे चाहिए, ये आपका कहलाता है मक्स। यानी कि मल्टीप्लेक्सर मल्टीपल इनपुट्स पे काम करता है, तो ये डेटा सेलेक्टर के रूप में काम करता है। डेटा सेलेक्टर के रूप में कौन काम करता है? मल्टीप्लेक्सर, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न, आठ लाइन से एक लाइन के मल्टीप्लेक्सर के लिए कितनी लाइनें चाहिए? देखो आठ लाइन है, इन सबको एक लाइन में लेना है, तो उसके लिए हमारे पास में जो है वो कौन सा मल्टीप्लेक्सर जो है हमें चाहिए, तो कितनी लाइनों की आवश्यकता है। तो इससे कन्वर्ट करने के लिए हम लोग, क्योंकि देखो आठ है तो आठ यानी कि दो की पावर कितनी, तीन, आठ सॉरी ये आठ, तो आठ यानी दो की पावर कितनी, तीन, तो हमारा आंसर हो जाएगा हमें कितनी लाइनें चाहिए, हमें तीन लाइनें चाहिए। तो ऐसे ही सोलह हो जाता, तो सोलह लाइन से एक लाइन मल्टीप्लेक्सर के लिए कितनी लाइन है, तो दो की पावर चार बराबर सोलह। क्लियर? तो एक लाइन, आठ लाइन से एक लाइन मल्टीप्लेक्सर के लिए कितनी लाइनें चाहिए, वो हमें चाहिए तीन। प्रश्न संख्या अगला, the semiconductor device that radiate light और यूटिलाइज लाइट are known as, मतलब जो प्रकाश को या तो उत्सर्जित करती है या उसका प्रयोग करती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो एक्टिव डिवाइसेस मतलब नहीं है, इलेक्ट्रिक तो बिजली पे काम करती है, ऑप्टो इलेक्ट्रिक, यस जो ऑप्टिकल भी है जो इलेक्ट्रिक भी है, यानी कि जो प्रकाश पे भी काम करती है और लाइट पे भी काम करती है, उन्हें हम लोग कहते हैं ऑप्टो इलेक्ट्रिक डिवाइसेस, यानी कि ऐसी डिवाइसेस जो प्रकाश को उत्सर्जित या उपभोग दोनों करती है, यानी कि लाइट पे काम करती है। तो ऐसी डिवाइसेस, ऐसी सेमीकंडक्टर डिवाइसेस, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो है वो कहलाती है। ठीक है, अगला प्रश्न संख्या 36, ऑप्टिकल फाइबर जो है वो किस पे काम करता है? तो देखो ऑप्टिकल फाइबर जो है उसमें आपका डेटा एक सोर्स से, एक साइड से एंटर होता है और अंदर ही अंदर परावर्तित होता जाता है जब तक उसे रास्ता नहीं मिलता बाहर निकलने का। तो दैट इज नोन एज पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो फाइबर केबल जो है वो किस मेथड पे काम करती है, किस सिद्धांत पे काम करती है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर काम करती है। ठीक है, अगला प्रश्न कहता है कि किस ट्रांसमिशन में डेटा की स्पीड जो है सबसे तेज होती है? तो कॉमन सी बात है, ऑप्टिकल फाइबर में ही आप लोगों की स्पीड जो सबसे ज़्यादा है। ठीक है, कौन से ट्रांसमिशन मीडिया में नेटवर्क में सबसे ज़्यादा ट्रांसमिशन स्पीड मिलती है, और वो हमेशा मिलेगी ऑप्टिकल फाइबर में। ठीक है, वो हमेशा मिलेगी आपको ऑप्टिकल फाइबर में। ठीक है, अगला प्रश्न, basic requirement of transmitting antenna, जो एंटीना है ट्रांसमिशन करने के लिए उसकी आवश्यकता क्या है? उसमें एफिशिएंसी होनी चाहिए, लो साइड्स लोब, यानी कि डेटा के जो लोअर जो, जैसे माना कि जैसे डेटा ऊपर ही ऊपर चल रहा है लेकिन बीच में जीरो हो गया, तो ऐसा लोब जो है वो नहीं होना चाहिए, मतलब ज्यादा हाई साइड का लोब नहीं होना चाहिए, छोटा मोटा लोब तो चलेगा। ठीक है, Large signal to noise ratio यानी कि उच्च एसएनआर, मतलब सिग्नल और शोर का अनुपात जो है वो बड़ा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिग्नल ज़्यादा है शोर बहुत सारा है, सिग्नल कम है शोर बहुत सारा नहीं, सिग्नल बहुत ज़्यादा शोर बहुत कम है, यानी कि जो नॉइज कंपोनेंट है वो कम होने चाहिए। ये जो है खासियत होनी चाहिए। तो आंसर निकल गया ऑल ऑफ दीज, यानी कि जब हमारे पास में कोई एंटीना होता है तो उसकी खास बात क्या होनी चाहिए, एफिशिएंसी होनी चाहिए, लो साइड के जो लोब है वो कम होनी चाहिए, छोटा होना चाहिए, लो होना चाहिए, हायर लोब नहीं होना चाहिए। हायर लोब होगा तो एक कंडीशन में डेटा जीरो भी हो सकता है, वो नहीं चाहिए हमें, ठीक है। और signal to noise ratio SNR, signal to noise ratio जो है वो ज़्यादा होना चाहिए, सिग्नल बहुत ज़्यादा, रेशियो जो नॉइस है वो बहुत कम होनी चाहिए। तो ये हमारे पास में सारी विशेषताएं ऑल ऑफ दीज। अगला प्रश्न है, what is the frequency range of audio frequencies? Audio frequencies की रेंज क्या होती है? तो जो साउंड है वो काम करती है 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक। बी जो साउंड, जो ऑडियो फ्रीक्वेंसी है उसकी रेंज कहाँ से कहाँ तक होती है, उसकी फ्रीक्वेंसी कहाँ से कहाँ तक होती है, आवृत्ति, तो वो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक आपकी आवृत्ति होती है, ठीक है। अगला प्रश्न, वह फाइल एक्सटेंशन जो किसी निर्देश को निष्पादित करने के लिए माइक्रो कंट्रोलर में लोड किया जाता है। देखो बेसिक तो अलग है, माइक्रो कंट्रोलर में जो लोड किया जाएगा वो हमेशा एक्सटेंशन आपका टेक्स्ट या एमएस वर्ड या उसमें डॉक्यूमेंट में नहीं होता, वो होता है डॉट हेक्स में, ध्यान रखिएगा। यानी कि किसी भी माइक्रो कंट्रोलर में अगर किसी इंस्ट्रक्शन को लोड करना हो, किसी भी माइक्रो कंट्रोलर में किसी इंस्ट्रक्शन को लोड करना हो तो हमारे पास में जो फाइल एक्सटेंशन होगा वो होगा डॉट हेक्स। 42 राइट आंसर डी। 50 नंबर सवाल, रंगीन टीवी के प्राथमिक रंग कौन से हैं? रंगीन टीवी जो कलर टेलीविजन है, किसी भी कलर टेलीविजन में हम लोग हमेशा तीन चीजें पढ़ते हैं, R G B, R G B यानी कि रेड, ग्रीन और ब्लू। तो कलर टेलीविजन में जो प्राइमरी कलर्स हैं वो कौन से होते हैं? वो होते हैं रेड, वो होते हैं ग्रीन और वो होते हैं आपके ब्लू, ठीक है। अगला प्रश्न, जीएसएम का पूरा नाम क्या है? देखो मोबाइल में दो टेक्निक्स होती है, सीडीएमए मोबाइल कम्युनिकेशन में और जीएसएम, ठीक है। ये होता है कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस, ये होता है global system for mobile communication, ठीक है। खाली ग्लोबल सिस्टम फॉर मोबाइल कहें तो भी कोई गलत बात नहीं है, ये भी हमारा सही है। तो तिरपन का राइट आंसर हो जाएगा जीएसएम का पूरा नाम ग्लोबल सिस्टम फॉर मोबाइल्स, ठीक है। अगला, जीएसएम में किस प्रकार की सेल जो आवृत्ति है वो यूज ली जाती है? चौवन नंबर प्रश्न। देखो यानी कि सेल यानी कि जो एरिया बनता है वो कैसा बनता है, यहाँ पर किसी भी अगर हम लोग सेल की बात करें, देखो मोबाइल कम्युनिकेशन का छोटा सा प्रश्न है। मोबाइल्स में जब हम लोग बातचीत करें तो उसमें जो एरिया बनता है वो कैसा बनता है, वो हमारा बनता है छह भुजाओं का, ये यानी कि इसे बोलते हैं हेक्सागन। इसलिए पूछा भी जाता है कि मोबाइल कम्युनिकेशन जो है वो उसका जो सेल बनता है वो कैसा बनता है जीएसएम प्रॉपरली, तो वो बनता है छह भुजाओं का, इसे हम लोग बोलते हैं षट भुजाकार या इसे हम लोग बोलते हैं हेक्सागन। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा which which of the following is not a sequential circuit. एक सीक्वेंस में काम नहीं करता है, flip flop, counter, shift register या फिर आपका मल्टीप्लेक्सर। तो देखो सीक्वेंस में तो सारे चलते, एक लेंगे एक देंगे, मल्टीप्लेक्सर में बहुत सारे दिए जाते हैं, सिंगल लिया जाता है। तो मैनी टू वन मल्टी और वन टू मैनी, तो ये जो मल्टीप्लेक्सर और डी मल्टीप्लेक्सर है वो आपके सीक्वेंशियल परिपथ जो है वो नहीं है। राइट आंसर आपका हो जाएगा डी। बहुत प्यारा पेपर था, बहुत एक्सट्रीम प्रश्न है इस पेपर के अंदर और अच्छे लेवल के भी हैं, बहुत ज़्यादा हल्के फुल्के कांस्टेबल लेवल के प्रश्न नहीं है, बट हाँ प्रश्न बहुत अच्छे हैं, हमें हमारे पेपर के अकॉर्डिंग पढ़ने चाहिए। फ्लिप फ्लॉप क्या स्टोर कर सकता है, तो फ्लिप फ्लॉप फ्लो जो है वो या तो ज़ीरो या तो एक, यानी कि एक बिट डेटा स्टोर करने वाला जो स्टोरेज है हमारे पास उसे क्या बोलते हैं, उसे हम लोग कहते हैं फ्लिप फ्लॉप। ठीक है, हाँ, तो इस पेपर में जूनियर इंस्ट्रक्टर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक जो हमारा पेपर था उसमें 24 दिसंबर 2019 को पेपर हुआ। टोटल प्रश्न हमारे पास में यही थे। अब टोटल काउंटिंग लगभग लगभग उतनी है 15-16, बट अलग अलग नंबर पे अलग अलग प्रश्न था, तो टोटल काउंटिंग कंफर्म नहीं है। ठीक है, एनीवेज मिलेंगे आगे और ऐसे ही वीडियोस में, बने रहिए Computerscience with Shubham Sir में और ज्वाइन कर लीजिएगा Telegram चैनल डिस्क्रिप्शन से। ठीक है, thank you so much, bye bye, take care, have a great evening ahead.